ज्योतिरादित्य सिंधिया के कांग्रेस छोड़ते ही उनकी चारों तरफ से घेराबंदी शुरू कर दी गई है। सिंधिया खिलाफ ईओडब्ल्यू ने जांच भी शुरू कर दी है। मामला जमीन की खरीद फरोख्त का है, जिसमें दस हजार करोड़ के घोटाले का आरोप है। इस बीच ग्वालियर में पदस्थ ईओडब्ल्यू के एसपी देवेंद्र सिंह राजपूत का तबादला कर उनकी जगह अमित सिंह एसपी बन गए हैं। Madhya Pradesh में चल रहे सियासी घटनाक्रम के बीच कांग्रेस छोड़ बीजेपी में आए ज्योतिरादित्य सिंधिया के खिलाफ आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ यानी ईओडब्ल्यू ने एक पुराने मामले में कार्रवाई शुरू कर दी है। 26 मार्च 2014 को ईओडब्ल्यू में एक शिकायती आवेदन दिया गया था। आरोप था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनके परिवार ने 2009 में महलगांव ग्वालियर की जमीन खरीदकर रजिस्ट्री में काट छाट कर आवेदक की 6000 वर्ग फीट जमीन कम कर दी। साथ ही सिंधिया देवस्थान के चेयरमैन और ट्रस्टियों ने महलगांव जिला ग्वालियर स्थित शासकीय भूमि सर्वे क्रमांक 1217 बेचने के लिए प्रशासन से सहयोग से फर्जी दस्तावेज तैयार किए। इस संबंध में एक शिकायती आवेदन 23 अगस्त 2014 को ईओडब्ल्यू में दिया गया था। दोनों शिकायतों को जांच के बाद नस्तीबद्ध किया गया था। इसी से असंतुष्ट होकर श्रीवास्तव ने फिर कार्रवाई के लिए आवेदन दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, khabar madhya pradesh.